नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Manish motivational classes में। आज हम क्लास स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले सोनू पटेल को हम thank you कहना चाहते हैं। उन्होंने कमेंट बॉक्स में एक प्रश्न किया LCM और HCF का। LCM और HCF का सोनू पटेल ने एक प्रश्न किया था, टू पे पावर क्यू थ्री पे पावर स्क्वायर, इसका अगर हम LCM या HCF निकालते हैं। सोनू पटेल ने कहा कि सर बेस डिफरेंस रहेगा तो क्या करेंगे। बहुत अच्छा क्वेश्चन किया। बेस अगर डिफरेंस रहेगा तो हम क्या करेंगे। देखिए अगर हम इसका LCM निकालते हैं तो LCM निकालने के लिए हम क्या करेंगे, देखिए जैसे LCM निकालें, टू पे पावर क्यू का मतलब क्या, दो तीन बार लिखा हुआ है, दो दूना चार दूने आठ, तीन का स्क्वायर का मतलब तीन तिया नौ। LCM निकालने के लिए हम दोनों को गुना कर देंगे, आठ नमा बहत्तर, इसका LCM कितना हो गया बहत्तर, सेवेंटी टू। अगर इसका हम HCF निकालें, अगर HCF क्वेश्चन में पूछ दे तो HCF कैसे निकालते हैं, इसका हमेशा डिफरेंस रहेगा, बेस अगर डिफरेंस रहेगा तो हमेशा HCF क्या होगा, वन ही होगा। इसका HCF वन हो गया, इसका आंसर आ गया। आप LCM और HCF दोनों सीख गए। और क्वेश्चन देते हैं इसमें, नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे आपको दे दे, माइनस में दे दे, थ्री पे पावर माइनस टू और दे दे टू पे पावर माइनस फाइव, कभी कभी एग्जाम में माइनस में भी दे देता है, या फोर पे पावर माइनस थ्री, इसका LCM निकालने के लिए कह दें। अब हम इसमें क्या करेंगे, देखिए थ्री पे पावर माइनस टू को हम लिख सकते हैं वन बटे थ्री का स्क्वायर। क्यों, तीन पे पावर स्क्वायर है, इसको अगर हम ऊपर ले जाएंगे तो ऊपर थ्री पे पावर टू है प्लस में, तो ऊपर जाके माइनस साइन चेंज हो जाता है, माइनस में हो जाएगा, ठीक है। तो इसको भी हम लिख सकते हैं वन पे पावर टू पे पावर फाइव, वन बटे फोर पे पावर क्यू। अब क्या करेंगे, वन बटे तीन का स्क्वायर नौ, टू पे पावर फाइव का मतलब कितना हो गया, दो दूना चार दूने आठ, आठ नौ सोलह, सोलह दूने बत्तीस, एक पे पावर चार का क्यू, चार से सोलह चौके चौंसठ। अब इसका तो हम बता चुके हैं आपको, इसका अगर LCM पूछ दे, LCM निकालने के लिए आपको बताएं बटे वाला का LCM कैसे निकालते हैं। बटे का LCM निकालने के लिए क्या बोले थे, LCM अगर पूछेगा तो ऊपर का LCM नीचे का HCF. कैसे, ऊपर का LCM निकालेंगे, ऊपर का LCM कितना होगा वन, नीचे का HCF, HCF कितना होगा नौ बत्तीस चौंसठ, इसका HCF कितना होगा नौ से पूरा पूरा तो लगेगा नहीं, दो लग रहा है एक नहीं लग रहा है तो नहीं लगेगा, तो HCF भी हो जाएगा वन, इसका आंसर हो जाएगा वन।